हेलो दोस्तों, देखिए पहाड़ की पगडंडियों में चलने का अलग ही आनंद है। पहाड़ की पगडंडियाँ पहाड़ की वास्तविकता को पूर्ण रूप से प्रदर्शित करती हैं। देखिए ये लोग जो है, आज जो है संडे का दिन था और पूरी तरह से गाँव का भ्रमण था हम लोगों का। लगभग हर प्रत्येक संडे को हम गाँव का भ्रमण करते हैं और पहाड़ की वास्तविक स्थितियों से परिचित होते हैं, उनकी स्थितियों को समझते हैं, लोगों से बात करते हैं और वास्तविक रूप से पहाड़ में रहने का वास्तविक आनंद यही है जब वहाँ के स्थानीय स्तर को पूरी तरह से हम समझ पाएँ। मैंने अपने सेवा काल के ग्यारह वर्षों में इस काम को बखूबी किया है और मैं चाहता हूँ कि कोई भी कार्य हो, पूर्ण रूप से ज़मीनी स्तर पर संपादित हो। लोग हमें अपनी भावनाओं से समझें, हमें अपनी भावनाओं में याद रखें, हम अपनी भावनाओं से देखें। तो इसी क्रम में हम, हमारी कोशिश रहती है कि हम जो हैं कम से कम गाँव, ग्रामीण भ्रमण करें, गाँव के लोगों से मिलें और प्रकृति की खूबसूरती का आनंद लें। देखिए पहाड़ जो है, एक ही दो बारिश के बाद जो है पहाड़, संपूर्ण पहाड़ियाँ जो है लकदक हो चुकी हैं हरियाली से। बहुत खूबसूरत दृश्य है। ये नीचे रामगंगा नदी है, नीचे सड़क है, नीचे धुंध छाई हुई है, बारिश की पूर्ण संभावना है। तो ऐसी स्थिति बहुत आनंददायक पल है कि हम जो है इन स्थितियों का आनंद ले पा रहे हैं, पहाड़ की ट्रैकिंग कर पा रहे हैं, चीज़ों को देख पा रहे हैं, समझ पा रहे हैं और वास्तविक से प्रकृति का वास्तविक नज़ारा जो है पहाड़ में ही है, जंगलों में है, ज़मीन पे है, जल में है, प्राकृतिक जल स्रोतों को देखने में है। और निश्चित रूप से हमें पहाड़ को बचाना होगा, पहाड़ की उस समृद्धि, उस हरियाली को संरक्षित करना होगा। और यहाँ सबसे बड़ी बात है कि यहाँ जो ही मौसम थोड़ा सा वो होता है तो यहाँ ट्वेंटी फोर आवर्स, चौबीसों घंटे एसी की व्यवस्था प्रकृति के द्वारा उपलब्ध कराई गई है, निःशुल्क। इसमें कोई पैसा हमारा नहीं लगता है और न कोई बिजली लगती है। तो प्रकृति कितना हमें कुछ देती है, कितना कुछ हमें देती है। देखिए हम धीरे धीरे पगडंडियों पर चल रहे हैं। बहुत ही आनंददायक पल, बहुत ही। धन्यवाद।